Hey everyone, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में हम जानेंगे Insolation. Insolation का मीनिंग क्या होता है। सेकेंडली हम जानेंगे कि वो फैक्टर्स कौन-कौन से हैं जो Insolation के डिस्ट्रीब्यूशन को शो करते हैं, अर्थ पर जो वेरिएशंस देखने को मिलते हैं सोलर एनर्जी के, वो फैक्टर्स कौन-कौन से हैं। तो ये सभी हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्टली हम बात करते हैं Insolation के मीनिंग की। Insolation क्या होता है कि जो अर्थ पर जो एनर्जी रिसीव होती है सन से, यानी कि सन की रेजिज जब ट्रैवलिंग करके अर्थ पर आती हैं तो जो एनर्जी मिलती है उसको क्या कहा जाता है, Incoming Solar Radiation. शॉर्टली हम उसको Insolation कह देते हैं। अब Insolation जो होता है उसमें वेरिएशंस देखने को मिलते हैं। बहुत सारे ऐसे कारण मौजूद हैं कि जिनके कारण अलग-अलग, अ, जो Insolation रिसीव होता है अर्थ पर भी। तो जब भी अर्थ पर रिसीव होता है तो सबसे पहले वो एटमॉस्फेयर की जो अपर लेयर होती है उस पर आता है कि Insolation वहां पे आती है, उसके बाद वो वहां से क्रॉस करने के बाद अर्थ सरफेस पर पहुंचती हैं। तो जब वो सबसे पहले एटमॉस्फेयर की अपर लेयर पर आती हैं तो उस सिचुएशन को Solar Constant बोला जाता है। वहां पर जो रिसीविंग जो एवरेज होती है कि सोलर की रेडिएशन की जो रिसीविंग एवरेज है वो कितनी होती है, 1.94 कैलोरीज पर स्क्वायर सेंटीमीटर पर मिनट। इस सिचुएशन को Solar Constant कह देते हैं। जब भी ये एटमॉस्फेयर की अपर लेयर पर आती हैं तो उनमें से कुछ Solar Radiation को अपर लेयर एब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ को स्कैटरिंग यानी कि वहीं पर वो बिखर जाती हैं, और कुछ को वो क्या करती है, रिफ्लेक्ट कर देती है, वापस वहां से चली जाती हैं। तो एक मिनिमम जो पॉइंट होता है, मिनिमम जो पार्ट होता है Solar Radiation का, वो अर्थ के सरफेस तक पहुंच पाता है। अब हम देखते हैं कि जो फैक्टर्स होते हैं कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो Solar Radiation के वेरिएशन को शो करते हैं, यानी कि उनके डिस्ट्रीब्यूशंस को दिखाते हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं कि Solar Radiation के जो एटमॉस्फेयर के अपर लेयर पर भी वेरिएशंस देखने को मिलते हैं उसके कारण हो सकते हैं। तो फर्स्ट उसमें जो कारण बनता है वो क्या होता है कि distance between earth and sun, कि सन और अर्थ के बीच की दूरी, वो एटमॉस्फेयर की जो अपर लेयर है वहां पर जो वेरिएशन या डिस्ट्रीब्यूशन Insolation के बनते हैं उनका कारण बनता है। अर्थ और सन के बीच की जो दूरी है वो भी जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको इफेक्ट करती है। वो किस तरह से कि जब अर्थ अपने रेवोल्यूशन पर होती है, यानी कि जब वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है तो वो टू सिचुएशंस बनाती है। एक होता है उसमें aphelion और दूसरी होती है उसमें perihelion. Aphelion बनाती है फोर्थ जुलाई को, कि जब सन और जो अर्थ है उसके डिस्टेंस ज्यादा हो जाता है, सबसे ज्यादा दूरी पर होती है वो अर्थ सन से, तो उस टाइम पीरियड में जो सिचुएशन बनती है, पोजीशन जो होती है अर्थ की, उसको कहा जाता है aphelion, जिसको हम हिंदी में apsaur भी कहते हैं। ये सबसे ज्यादा दूरी को शो करती है और दोनों के बीच की जो दूरी होती है वो कितनी होती है, 152 मिलियन।
सेकंड पोजीशन जब बनती है उसी रेवोल्यूशन पाथ पर कि जो उनके बीच की दूरी है वो सबसे कम हो जाती है, तो जो डिस्टेंस होता है अर्थ और सन के बीच में वो कितना हो जाता है, 147 मिलियन किलोमीटर। तो ये कब होता है? ये थर्ड जनवरी को होता है। इस सिचुएशन को या इस पोजीशन को जब अर्थ सन के बिल्कुल पास होती है तो उसको कहा जाता है Perihelion, हिंदी में उसको उपसौर बोलते हैं। तो ये जब जो सिचुएशंस बनती हैं तो अब हमने जो लास्टली कंक्लूजन में हम क्या देखते हैं कि जो Solar Radiation का जो एनुअल एवरेज निकल कर आती है वो थर्ड जनवरी को ज़्यादा होती है बजाय किसके, फोर्थ जुलाई के, क्योंकि उसमें अर्थ और सन के बीच की दूरी सबसे कम थी। तो जो एटमॉस्फेयर की जो अपर लेयर है वहां पर जो Solar Radiation का Distribution है वो सबसे ज्यादा कब देखने को मिलेगा, थर्ड जनवरी को, यानी कि जब Perihelion की सिचुएशन या पोजीशन बनती है तब। और जो दोनों के बीच का जो डिफ्रेंसिएशन है यानी कि फोर्थ जुलाई और थर्ड जनवरी जब Perihelion और aphelion जब बनते हैं तो उनके बीच का जो Solar Radiation की जो एवरेज निकल कर आती है वो कितनी होती है, 6.6% ज्यादा होती है थर्ड जनवरी को फोर्थ जुलाई से। तो इस तरह जो डिस्टेंस है अर्थ और सन के बीच का वो काफी इफेक्ट करती है Insolation को। सेकंड फैक्टर इसमें होता है लेंथ ऑफ द डे, जो कि Insolation के Distribution को दिखाता है। लेंथ ऑफ द डे कैसे कि जितने ज्यादा डे की लेंथ ज्यादा होगी उतनी ही एनर्जी जो सन से मिलती है वो ज्यादा मिलती है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो एनर्जी मिलती है सन से वो सनराइज होने से सनसेट होने तक मिलती है। तो जितनी बड़ी यानी कि डे की जितनी लेंथ ज़्यादा होगी उतना ही जो सोलर एनर्जी है वो अर्थ को ज़्यादा रिसीव होती है। जैसे कि हम समर्स के डेज में देखते हैं जो डे की लेंथ होती है वो ज़्यादा होती है और सन रेजेज भी वर्टिकल मिलती हैं, इसलिए ज़्यादा Insolation एनर्जी रिसीव होती है। बजाय किसके कि विंटर में जब हम देखते हैं कि जो लेंथ ऑफ द डे है वो भी कम हो जाती है, कि दिन की दिन है वो छोटे होने लगते हैं और जो सन रेजेज हैं वो भी ऑब्लिक में आ जाती हैं, इतने ज़्यादा जो वर्टिकल्स नहीं होती उनमें कुछ झुकाव आ जाते हैं जिनसे भी सोलर एनर्जी कम रिसीव होती है। इस तरह से जो डे की जो लेंथ है वो भी Insolation के Distribution को काफ़ी इफेक्ट करती है। थर्ड फैक्टर की अगर हम बात करें तो वो इसमें आता है इम्पैक्ट लैंड एंड वाटर, कि हम देखते हैं कि कोई अगर हम बात करें कि समान जो मात्रा होती है, यानी कि जो सन से जो रेजेज आ रही हैं, जो रेडिएशन रिसीव हो रही हैं, जो एनर्जी अर्थ पर मिल रही है, उसमें अगर सेम अमाउंट में आए वो एक लैंड मास पे और उतने ही वाटर क्वांटिटी पे, कि जब उन पर वो जो हीट है वो सेम मात्रा में मिल रही है तो हम क्या देखते हैं कि जो लैंड एरिया है वो ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता है किससे, वाटर एरिया के बजाय। उसका कारण क्या होता है कि जो लैंड एरिया है, टेरेस्ट्रियल जो एरिया है वो ओपेक होती हैं, यानी कि वहाँ पर सन की जो रेजेज आती हैं और वो वापस रिफ्लेक्ट होकर एटमॉस्फेयर में फैल जाती हैं, जिससे क्या होता है कि जो अर्थ के गर्म होने के बाद एक लेयर से दूसरे लेयर के बाद भी गर्म होती चली जाती है और वो हीट एनर्जी बढ़ जाती पूरे एटमॉस्फेयर में। वहीं इसके बजाय अगर हम वाटर में देखते हैं कि वाटर ट्रांसपेरेंट होता है, कि सन की रेजेज जब भी वाटर में आती हैं तो वो जल्दी से रिफ्लेक्ट नहीं कर पाती हैं। क्या होता है कि वो ट्रांसपेरेंट होने के कारण कुछ सेंटीमीटर नीचे तक भी सन की रेजेज चली जाती हैं और वो ज़्यादा जल्दी उठ नहीं पाती। जब रिफ्लेक्शन नहीं होता है तो वो एनर्जी जो होती मिलती है सोलर की वो ज़्यादा फैल नहीं पाती एटमॉस्फेयर में। वही कारण होता है कि जो लैंड एरिया है वो ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाता है और Insolation ज़्यादा मिलता है वहाँ पर बजाय किसके, वाटर एरियाज में। इसमें जो डिफ्रेंसिएशन हम देखते हैं दोनों में, लैंड एरिया में और वाटर एरियाज में, वो डिफ्रेंसिएशन दोनों में पाँच गुना ज़्यादा होता है कि जो टेरेस्ट्रियल जो एरिया है वो पाँच गुना ज़्यादा जल्दी गर्म होता है किससे, वाटर एरियाज से। तो ये डिस्ट्रीब्यूशंस भी काफ़ी इफेक्ट करता है कि वाटर एरिया है वहाँ पर जहाँ पे सन की रेजेज रिसीव हो रही है या लैंड एरिया है। Insolation Distribution को एक और फैक्टर है जो काफी ज्यादा इफेक्ट करता है, वो क्या है, सन रेजेस के एंगल की। जो अर्थ पर सन की रेजेज आ रही है वो किस एंगल में आ रही है, तो inclination of suns rays की जो झुकाव है सन की रेजेज का अर्थ पर वो किस तरह से है। हम सभी जानते हैं कि अर्थ की जो शेप है वो जियोड है, कि जो पोल साइड से वो फ्लैट है। और बात की थी हमने कि अर्थ है जो अपने एक्सिस पर 66 एंड हाफ डिग्री का एंगल बनाती है, यानी कि वो अपने एक्सिस पर अपने अक्ष पर झुकी हुई है साढ़े छियासठ डिग्री पर। अब वहीं पर हम क्या देखते हैं कि जो जीरो डिग्री इक्वेटर है, कि जो अर्थ को टू पार्ट में डिवाइड करती है जीरो डिग्री इक्वेटर, वो जीरो डिग्री पर जो सन की रेजेस मिलती हैं, जो एंगल बनाती हैं, वो कितना बनाती हैं, वो 66 एंड हाफ डिग्री का। और जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आती है अर्थ के, वहाँ पर जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का बनता है सन की रेजेस का। वहीं अगर हम बात करें ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की, कि जहाँ पर एंगल सन की रेजेस कितना बनाती है, 43 डिग्री बनाती हैं। तो इससे हम क्या समझ पा रहे हैं कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है वहां पर Solar Radiation ज्यादा रिसीव होती है, कि सोलर की एनर्जी वहां पर अर्थ को ज्यादा रिसीव होती है। उसका कारण है कि अर्थ की शेप की, वो उसकी शेप ऐसी है, और दूसरा है कि जो उस पर जो सन की रेजेज आ रही है उनके एंगल किस तरह से बना रही है, ये हमें हमने डिस्कस किया। तो इससे सोलर जो Insolation है उसका भी जो Distribution है वो देखने को मिलता है कि जीरो डिग्री इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के जो बीच का जो एरिया है वहां पर सन की रेजेस वर्टिकल मिलती हैं और Insolation भी ज्यादा मिलता है। तो Insolation वहां पर कितना रिसीव होता है, 320 वाट पर स्क्वायर मीटर।
वहीं अगर हम बात कर रहे थे पोल्स की, कि जो पोल्स एरियाज है वहां पर सन की रेजेस बिल्कुल ऑब्लिक हो जाती हैं, तो पोल्स पर जो सोलर एनर्जी यानी कि Insolation जो रिसीव होती है वो कितनी होती है, 70 वॉट पर स्क्वायर मीटर। तो ये Distribution भी सन की रेजेस का जो एंगल बनाती है उनसे समझ में आता है, और अर्थ की जो शेप है और सन जो एंगल बनाते हैं सन की रेजेस, उनसे भी ये Insolation के Distribution को काफ़ी इफेक्ट करती हैं और इससे हम इसको समझ पाए। लास्टली जो फैक्टर है जो Insolation को काफ़ी इफेक्ट करता है वो होता है इफेक्ट ऑफ द एटमॉस्फेयर, कि अर्थ पर जो एटमॉस्फेयर मिलता है वो भी इफेक्ट करता है कि इसको सोलर एनर्जी जो अर्थ को रिसीव होती है उसको। वो किस तरह से करता है कि जितनी थिक लेयर होगी एटमॉस्फेयर की, जितनी ज़्यादा थिक लेयर होगी, अब थिक कैसे बनेगी कि उसमें gases, dust particles, ozone layer और जो वाटर वेपर्स होंगे, वो क्लाउड्स होंगे, वो जितने ज़्यादा अगर होंगे तो वो क्या करेंगे कि सन की रेजेस को या तो एब्जॉर्ब कर लेंगे वो ज़्यादा, या स्कैटर्ड कर देंगे, या फिर वहीं से सन की रेजेस रिफ्लेक्ट हो जाएगी, उसके बाद ही अर्थ की सरफेस पर पहुंच पाती है। तो कई बार हमने देखा भी होगा कि जब बादल ज़्यादा छा जाते हैं तो जो सन की रेजेज है वो अर्थ पर रिसीव होना बंद हो जाती है, वो वहां पर हमें सोलर एनर्जी नहीं मिल पाती। तो ये एक कारण है जो सोलर एनर्जी को काफ़ी इफेक्ट करता है क्या एटमॉस्फेयर की। जितनी ज़्यादा एटमॉस्फेयर की लेयर थिक होगी उतना ही Insolation कम बन पाएगा। जब एटमॉस्फेयर साफ होता है, कोई भी बादल नहीं होते हैं, तो सन की रेजेज ज़्यादा रिसीव होती हैं।